मरकरी जब सूरज के साथ होता है तो ये ज़्यादा शार्प रिजल्ट्स देता है, big rewards, sudden and unexpected positive. दिल कुछ और तरह सी की फीलिंग्स लेकर आता है, उसे करने का दिल करता है, बट माइंड नॉन एक्सपीरियंस्ड होने की वजह से या न्यू प्रोजेक्ट होने की वजह से सेटिस्फाइड नहीं होता। दिल और दिमाग की इस डिस्टर्बेंस की वजह से वो अपॉर्चुनिटी मिस कर लेता है। अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियंस, मैं haris azmi प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। आज बताने को बहुत कुछ है एक्वेरियंस। ये 25 March से लेकर 31 ऑफ March तक बहुत सारी चीज़ें पॉजिटिव हैं एक्वेरियंस के लिए मुख्तलिफ अंदाज से, लेकिन कुछ सेंसिटिव एरियाज़ भी हैं। अ, पहले पॉजिटिव एरियाज़ बयान कर दूं, जो छोटी सी तकलीफ दह खबरें हैं उनको एंड पर बयान करूंगा। पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि आपके लिए मरकरी आपके थर्ड एंगल पर है, सूरज भी आपके थर्ड एंगल पर है। मरकरी अकेला थर्ड एंगल पर चार फ़ायदों की वजह बनता है। उसके जनरल एडवांटेजेस में तो बंदे की जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है वो बड़ी एक्यूरेट हो जाती है, क्रिएटिव स्किल्स पैदा होती हैं, नए प्लान्स बनते हैं। प्लान्स एक नहीं बनता, एक ही टाइम पर एक ही तरह एक ही काम करने के लिए कई प्लान्स मुयस्सर होते हैं। जिन एरियाज़ में आपका दिमाग पहले नहीं चलता था या नहीं वे आउट्स मिलते थे या चीज़ें लर्न नहीं हो पा रही थी या चीज़ें समझने में प्रॉब्लम होती थी, तो अब after this week in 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 this running week ये आपको एक प्लस पॉइंट मिलेगा कि एक तो प्लान्स में एक्यूरेसी आएगी, एक से ज़्यादा प्लान्स होंगे, वो काबिल अमल होंगे। एंड दूसरा एडवांटेज आपको ये मिलेगा इसी मरकरी से कि आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, जो प्रेजेंटेशंस हैं, जो एक्सप्लेनेशंस हैं, वो आइडियल लेवल्स पर पहुंच जाएंगी। इसका फ़ायदा बहुत अच्छे अंदाज से स्टूडेंट्स को पहुंचेगा, तालिब इल्मी को। बहुत ऐसे एक्वेरियंस भी फ़ायदा उठाएंगे जो साइकोलॉजिकल प्रेशर में रहा करते थे, काम भी करते रहते थे लेकिन अंदर से डरे भी रहते थे, तो नफ्सियाती दबाव कम होगा मरकरी की सपोर्ट से। तीसरा एडवांटेज सुने, आपकी अल्फाज मैजिकल होंगे जो सामने वाले को बहुत अच्छे अंदाज से अपनी तरफ माइल कर सकेंगे। तो लोगों की राय आपके लिए बहुत पॉजिटिव होने लगेगी, अपने कुलीग्स के साथ, अपने क्लाइंट्स के साथ, अपने बॉसेस के साथ, इवन फैमिली मेंबर्स के साथ। इससे फैमिली यकजहती पैदा होगी। इसका तीसरा एडवांटेज सुने, मरकरी जब सूरज के साथ होता है तो ये ज़्यादा शार्प रिजल्ट्स देता है, big rewards, sudden and unexpected positive. ये इसका तीसरा फायदा। चौथा फायदा सुने, when the Mercury is positive so it is representative of your eighth angle. <clears throat> कोई लॉस हो गया था आपसे रॉन्ग डिसीजंस की वजह से, कोई सी ऐसी प्रॉब्लम में फंस गए थे कि किया आपने नहीं था, इल्ज़ाम आप पर लग गए थे, कोई ऐसी प्रॉब्लम में फंस गए थे कि जो आपकी अपनी आदतें थीं और फिर वो आदतें आपको ट्रबल देने लग गई, वो कोई भी हो सकती हैं, खाने पीने की हो सकती हैं, सोने की हो सकती हैं, लिखने की हो सकती हैं, कोई ऐसी आदतें जो बुरी हों, सादा लफ्ज़ों में मैं उन्हें दोहराना नहीं चाहता, लेकिन उन आदतों से आप छुटकारा हासिल नहीं कर पाते। जब मरकरी और सूरज इकट्ठे होते हैं, specially in your third angle, so आप रिस्पॉन्सिबल होने लगते हैं, ज़्यादा संजीदगी के साथ आप उन बुरी आदतों से छुटकारे की तरफ जाते हैं। वो आदतें आपको पिंच करने लग जाती हैं। पहले आदतें लेट से प्लेजर देती थीं और आप खुशी खुशी वो आदतें अपनाए हुए थे, बट अब वो आपको पिंच करेंगी कि ये ये चीज़ अच्छी नहीं है, इसे तुम लंबा नहीं चला सकते, इसे आपको छोड़ना होगा। तो उस छोड़ने में जो साइकोलॉजिकल सपोर्ट चाहिए होती है वो आपको मुयस्सर आएगी। ये मरकरी के इतने फ़ायदे हैं। अब मरकरी का, अब सूरज के फ़ायदे गिनवाता हूँ जो इसी सेम एंगल पर है। Sun is representative of your relationships, okay, all type of relation, blood relations, personal relations, love relations, partnership relations, social relations, friendships, love commitments, life partnership decisions, ये इन सब का रिप्रेजेंटेटिव है। जब ये थर्ड एंगल पर होता है तो आपके पास डबल चांस होता है अपनी लाइफ पार्टनरशिप को सुधारने का, लाइफ पार्टनरशिप अचीव करने का। सुधारने का मतलब है ऑलरेडी चल रही है, कुछ कॉम्प्लिकेशन है, कुछ स्ट्रगल है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, फ्रैंकनेस नहीं है, या अटैचमेंट स्लो है, या ज़हनी हम आहंगी नहीं है, तो उसको रिकवर कर देगा। दूसरा फ़ायदा, सूरज हमेशा ही डिले ऑफ मैरिज को ख़त्म करता है for the Aquarians when it is in third angle. Delay of marriage क्या है कि आपकी एज हो चुकी है, कभी कभी बात भी चलती है, कोई प्रपोजल आता है या आप किसी को प्रपोज करते हैं, लेकिन बात कोई तकमील तक नहीं पहुंचती। लेकिन जब मरकरी सेवन्थ एंगल, जब थर्ड एंगल पर हो तो एडवांटेजेस ये मिलते हैं कि बात पूरी हो जाती है, लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस होते हैं, वो डिसीजंस मेरिटफुल होंगे। जब वो मेरिटफुल हैं तो ऑब्वियसली सक्सेसफुल भी होंगे। अगली खबर, सूरज की ये सपोर्ट आपके लिए इनफिरादी तौर पर इतनी अचीवमेंट्स की वजह बनेगी कि आप अपनी ज़ात से निकल कर इज्तमाई फ़वाइद की तरफ माइल होंगे, ज़्यादा कुर्बानी देंगे, ज़्यादा जिम्मेदारी निभाएंगे। जो जिम्मेदारियां आपके ज़िम्मे नहीं भी हैं फैमिली की या बिज़नेस की, वो भी आप निभा पाएंगे और खुश दिली से निभाएंगे। उससे आपकी रिस्पेक्ट में एंड फेस वैल्यू में इजाफा होगा। इन दोनों की कम्बिनेशन से आपके रेशो ऑफ सक्सेस में अप्रॉक्सीमेटली 40% ग्रोथ आएगी। ये ग्रोथ नेचुरल अटैचमेंट्स की भी है, नेचुरल डेवलपमेंट्स की भी है, रिकवरी ऑफ नेगेटिव हैबिट्स की भी है, ये फाइनेंशियल सिक्योरिटीज़ की भी है, ये परफॉर्मेंस डेवलपमेंट्स की भी हैं, ये अपॉर्चुनिटीज़ ग्रैब करने की भी हैं, यह सेंसेस को ऑन भी करेगी, माइंड का फॉग एंड माइंड की वो जो एक ट्रबल रहती है दिमाग में हर वक्त रिग्रेट्स की एंड फिक्र की एंड फियर्स की, वो रिपेयर होगी। और अच्छी खबर सुनाता हूँ आपके लिए Marce सेकंड एंगल पर, that is so positive for your physical stamina, that is very positive for your inheritance. Inheritance के जितने भी मामला हैं माँ बाप के साथ या फैमिली uh, के साथ, वो सेटल डाउन होंगे। Mars is also very positive for your career, it is representative of your tenth angle. जब भी कभी Marce अच्छे एंगल पर हो कैरियर फ्लरिश करता है, लेकिन ये कैरियर उन लोगों का ज़्यादा फ्लरिश करेगा जो सेल्फ एम्प्लॉय हैं। जो एम्प्लॉयज़ होते हैं फ्लरिश तो वहाँ पे भी करेगा, उनकी कारकर्दगी बढ़ेगी, उनका परफॉर्मेंस स्टेमिना, उनकी मामले को समझने की सलाहियत, उनकी connection with the juniors, connection with the colleagues, connection with the bosses, ये सब अच्छे होंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एज you know कि उन्होंने एक फिक्स्ड अमाउंट के तहत अपनी सर्विसेज ऑलरेडी दे रखी होती हैं, तो चांस तो ये है कि वहाँ पर चीज़ें सेटल होंगी, increment and promotions are expected, but ऐसा सभी के साथ प्रमोशंस तो नहीं हो जाएंगे, अलबत्ता रेपुटेशन अच्छी होगी, लेकिन क्योंकि वो एम्प्लॉयज़ हैं तो उस रेपुटेशन का रिवॉर्ड तकरीबन फिक्स रहेगा। सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप में Marce कई तरह की फील्ड्स को सपोर्ट करता है, जैसे बिल्डर्स को, जैसे फोर्सेस के लोगों को, जैसे लोहे से रिलेटेड बिजनेस करने वाले, जैसे ये कंक्रीट और लोहा और building material suppliers, transport transporters and stock exchange brokers, real estate agents, या फिर ये जो कम्युनिकेशन करके लोगों से, यानी कि सर्विसेज देकर लोगों से जो अपनी रिज़्क रोज़ी चलाते हैं, these are all very happy in this week इंशाल्लाह। एंड साथ ही साथ इसी सेकंड एंगल पर आपका venus है, and Venus is representative of your pleasures, your feelings, your spirituality, your attachments and even your romance. वो साइड भी पॉजिटिव है। And your Saturn is also, your ruling planet is also on second angle. इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो स्ट्रॉन्ग एक्वेरियंस के लिए है, जो बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, उनको saturn नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं करता, वो डायरेक्ट saturn के साथ दुनिया में आते हैं, बाई बर्थ उनका saturn पॉजिटिव था, डायरेक्ट था, पॉजिटिव एंगल्स पर था। उससे क्या होता है कि उनकी जजमेंटल एबिलिटीज़ इन्हेंस हो जाती है, उनकी क्रिएटिव स्किल्स इन्हेंस हो जाती है, उनकी इंट्यूशन लेवल्स, उनके ख्वाब सच आना, ये काफ़ी पॉजिटिव है। एंड अब इन ये जो अभी तक सारी चीज़ें बताई, सूरज से रिलेटेड, मरकरी से related, Mars, Venus and Saturn से रिलेटेड, इवन Jupiter भी पॉजिटिव है, that is in your fourth angle.
Jupiter is your knowledge, Jupiter is your investments. Jupiter ऐसे लोग जो घर का तयन करना चाहते हैं, अपना घर लेना चाहते हैं या बड़ा करना चाहते हैं या उसको खूबसूरत करना चाहते हैं या उसे कंफर्टेबल करना चाहते हैं या गाड़ी या लग्जरी, वो ले सकेंगे एंड uh, उसके लिए उनके पास रिसोर्सेज भी होंगे, लकी फैक्टर भी होगा, अपॉर्चुनिटीज़ भी होंगी एंड वो कर जाएंगे, प्लान्स भी होंगे। Jupiter is also your lucky factor, sudden gains, अचानक फ़ायदे, फ़ायदे आपकी तवक्को से बढ़कर आना, थोड़ी सी मेहनत से आ जाना, या आप एक टीम के थ्रू फ़ायदे ले सकते हैं, these are all possible. So इतने स्टार्स पॉजिटिव है। अब नेगेटिविटी क्या है? जिस एंगल पर मार्स है आपके सेकंड एंगल पर, उसी एंगल पर सैटर्न है एंड इन दोनों में तसादुम रहता है। इस तसादुम के इम्पैक्ट्स क्या आते हैं कि बंदा फैसला नहीं कर पाता, दिल कुछ और तरह सी की फीलिंग्स लेकर आता है, उसे करने का दिल करता है, बट माइंड नॉन एक्सपीरियंस्ड होने की वजह से या न्यू प्रोजेक्ट होने की वजह से सेटिस्फाइड नहीं होता। दिल और दिमाग की इस डिस्टर्बेंस की वजह से वो अपॉर्चुनिटी मिस कर लेते हैं एंड उस अपॉर्चुनिटी के मिस होने में ऑब्वियसली नुकसान है। कोई बड़ा मौका था, कोई बड़ी डील थी, कोई बड़े रिलेशन थे, तो एक तो ये एक नेगेटिव खबर है। दूसरी नेगेटिव खबर ये है कि 25 मार्च को Chand Grahan होगा एंड 8 अप्रैल को सूरज ग्रहण होगा। Chand Grahan की तफसील मैंने पिछली वीडियो में बयान कर दी थी, उसे इस वीडियो में डिस्कस नहीं करते। सूरज ग्रहण अभी आएगा अगले हफ्तों में, मैं इंशाल्लाह आपकी खिदमत में उसकी डिटेल भी सामने ले आऊँगा। लेकिन इन दो ग्रहणों के दरमियान इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल सेंसिटिविटी यहाँ से भी आती है। बंदे बाहर से जो नेगेटिव मैसेज आता है, समटाइम लोगों के रवैये, समटाइम किसी ने कोई ब्लफ कर दिया है, तो वो बम की तरह, एक इमोशनल बम की तरह आपके ऊपर गिरेगा। आप बहुत सोचेंगे, बहुत नेगेटिव थिंकिंग आएगी एंड उसका सोल्यूशन या तो कर लेंगे कर लेंगे तो you are strong Aquarian, अगर नहीं कर पाए तो वो आपको उलझाती रहेगी। ये दो नेगेटिव खबरें थी। इन दोनों नेगेटिव खबरों को एक्वेरियंस बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं विद सूरह शम्स five times in a day. Ramzan season में खैर और बरकत के लिए तमाम ही एक्टिविटीज़ बहुत अच्छी हैं, बट सूरह शम्स क्योंकि एक्सपीरियंस बेस्ड है, मैंने इसे खैर और बरकत के अलावा ट्रीटमेंट सोर्स भी पाया एज प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर। तो पांच दफ़ा ज़रूर पढ़िए, ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं, रमज़ान तो इबादतों का ही महीना है। एंड साइंटिफिक थ्योरी के मुताबिक जो जेमोलॉजिकल आर्ट ऑफ हीलिंग है, जिससे हम स्टोन्स को एज अ कैटलिस्ट यूज़ करते हैं to develop, to repair, to polish your skills, उसके मुताबिक अगर आप ब्लू सफ़ायर पहने तो ये बड़ा इफेक्टिव रहेगा। अगर आप एक बहुत अच्छी क्वालिटी का ब्लू सफ़ायर बाय करते हैं, premium quality, let's say Ceylon sapphire Sri Lanka से जो आते हैं, वो आप चार कैरेट भी पहन लें तो मोर देन इनफ है। बट अगर आप एक एवरेज, एक जनरल क्वालिटी का ब्लू सफ़ायर बाय करते हैं तो फिर आपको आठ से दस कैरेट ब्लू सफ़ायर पहनना चाहिए और वो नेचुरल भी हो।
Natural stone identification easy task नहीं है एक्वेरियंस। हम लोगों ने पिछले दिनों जब स्टोन क्रिएट किया, मैंने उसकी तफसील भी बयान की थी, तो बहुत हाईली पेड जिमोलॉजिस्ट हमने हायर किए जो इंटरनेशनल रेपुटेशन रखते थे, जो स्टोन को आइडेंटिफाई करने में बहुत माहिर थे। फिर उनके थ्रू हमने स्टोन्स बाय किए, स्टोन बाइंग पर फंड्स खर्च हुए, डॉक्यूमेंटेशन पर, इंपोर्ट पर, इंपोर्ट रिस्क, इंश्योरेंस, बहुत कुछ खर्च हुआ। लेकिन बहरहाल एट दी एंड फिर आईटी भी यूज़ की जिन्होंने स्टोर क्रिएट करके दिया, जो इंटरनेशनल बाइंग के लिए एक स्मूथ पाथ है। बहरहाल अब स्टोर क्रिएट हो चुका है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक है, ऊपर कार्ड में भी आपको लिंक आ रहा होगा, एंड मेरे ये सुपरविजन में होता है, तो आप पूरे एतमाद से जो हीलिंग प्रॉपर्टीज़ वाले स्टोन है वो वहाँ से बाय कर सकते हैं। फैशन स्टोन्स जो ज्वेलर्स सेल करते हैं उनकी मजबूरी है कि वो लैब क्रिएटेड या ग्लास फिनिश या कलर इन्हेंस्ड स्टोन यूज़ करते हैं, क्योंकि उन्हें कीमती चीज़ें बनानी होती हैं और फिर वो दिखने में भी खूबसूरत हों। इसकी मैं अक्सर एग्जांपल देता हूँ, जैसे किसी फीमेल के एक नेकलेस में कोई आठ या दस या पंद्रह स्टोन यूज़ हुए, अगर वो सारे के सारे नेचुरल होंगे तो उस उस ज्वेलर को दो तीन तरह की ट्रबल आएगी। एक तो सबका साइज़ उसे मैच करना मुश्किल होगा, क्योंकि स्टोन किसी ढांचे में, किसी किसी आ, आ, मशीन में नहीं बनते। स्टोन्स माइनिंग होती है, कोई बड़ा होता है, कोई छोटा होता है, फिर उसको उसके एरिया के एतबार से कट कर लिया जाता है। मान लें कि एक साइज़ के मिल भी गए, तो दूसरी कॉम्प्लिकेशन क्या आएगी कि सब स्टोन्स, सब नेचुरल स्टोन्स का कलर एक जैसा नहीं होता। कुछ लोगों में दोहरे कलर होते हैं, कोई कहीं एक साइड से ज़्यादा कलर, कहीं एक साइड से कम, या दो स्टोन्स में कलर डिफरेंस आएगा, वो नेकलेस की सारी जो खूबसूरती है वो जाती रहेगी। सो उन लोगों को ज़रूरत होती है, उन ज्वेलर्स को ज़रूरत होती है कि वो एक ही साइज़ के स्टोन्स हों, कोई जिस तरह से उनको उनका साइज़ चाहिए हो, या फिर एक ही कलर के हों, एंड फिर वो प्रीशियस भी हों, दिखने में बहुत खूबसूरत लगते हों, चमकदार हों, तो उसके लिए वो ग्लास फिनिश करते हैं, अल्ट्रा हीट ट्रीटमेंट देते हैं, कलर इन्हेंस करते हैं। वो ठीक कर रहे हैं क्योंकि उन्हें ज्वेलरी सेल करनी, वो ट्रीटमेंट के लिए उनके स्टोन्स नहीं है, और वो ये कहते भी नहीं है कि हम ट्रीटमेंट के लिए सेल कर रहे हैं। लेकिन हमें तो यहाँ जेमोलॉजिकल नीड्स थी for the recovery of Saturn, for the recovery of Mars, for the recovery of other issues, retrogression. उसके लिए जो स्टोन बाय करना है वो हीलिंग प्रॉपर्टीज़ वाला हो, उसके लिए हमने आपके लिए सहूलत क्रिएट कर दी है। स्टोर की सूरत में आप इस स्टोर को विजिट कर सकते हैं एंड बाय कर सकते हैं। That's all from my end Aquarians. अपने रमज़ान को एंजॉय करिए, अपने जो गोल्डन सीजन इस वक्त आपको मुयस्सर है जिन फील्ड्स में, उसको एंजॉय करिए। जब कामयाब हों तो अल्लाह का भी शुक्र अदा करें और अपनी दुआ में मुझे और मेरी टीम को भी ज़रूर याद रखिएगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एक्वेरियंस, आप लोगों की सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती है। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह निगहबान।